है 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 हलो मेरे प्यारे साथियों एक वार फिर स्वागत है आपका वेक्टर एजुकेटर्स के आपको बताने वाला हूँ परसेंटेज के बेसिक के बारे में बात की थी और आप लोगों ने बहुत अच्छे से उसे समझा होगा उसके बाद हम लोग लेकर आने वाले हैं उसके नेक्स वीडियो इसी तरीके से आपकी परसेंटेज की सीरे जाने वाली है जिसमें मैं आपको percentage के वो सारे concept बताऊंगा जिसकी जरूरत आपको examination hall में होती है जहां पर बैटके आप questions में own concept का use करके सारे percentage के question को हल कर सकते हो तो देखते हैं आपके सामने जैसे vote पे लिखा हुआ है पहला question जिसके अंदर लिखा हुआ है 65 gram is what percent of 2 kg जैसे कि last video मैंने आपको बताया था कि जहां भी आपको जहां भी आपको off then और 2 ये तीन आपको लिखे हुए धिक जहाए समझ लो इनके पास लिखी हुई value आपकी denominator में जाने वाली है इसका मतलब क्या हुआ कि उससे मुझे compare करना है यहापे जैसे कि 65 gram को यहाँ पर 2 kg के साथ compare करना है और मुझे बताना है कि कितना percentage उसका answer आएगा तो देखिए simple तरीके से स्कॉम solve करने की कोसिस करते हैं और जैसे कि मैंने देखा कि 2 kg हमारा upon में आ जाएगा 65 को compare करना है लेकिन समस्या यहाँ पर यह है तो इसको unit को same बनाना है या तो gram को kg में convert करो या फिर kg को gram में convert करो तो मैं kg को gram में convert कर देता हूँ तो यहाँ पर multiply कर दिया मैंने कितने का बच्चे 1000 तो यह हमारा gram हो गया और उपर वारा भी हमारा gram into मैंने कितना कर दिया 100 तो percentage में हमारा answer निकल के आ जाएगा ठीक है अब आप लोग देखिए यहाँ पर जैसे कि 2-0 से यह 2-0 cancel out हो गए हमारे यहाँ से बचा हमारा कितना 20 और उपर 65 तो 65 यहाँ पर बचा और नीचे बचा हमारा 20 और percentage का sign लग गया 5 से cancel करते हैं यह हमारा 13 आ जाएगा और नीचे 4 तो 13 by 4 percent कितना आ गया answer 13 by 4 percent यानि कि मुझे पता चल गया कि इसका answer कौन सा होगा A कौन सा answer होगा A answer होगा इसका समझ में आई तो यहाँ पर आपको सीखने को क्या मिला सीखने को यह मिला कि अगर कहीं भी आपको इस तरीकी की language मिल जाए जहाँ पर यह लिखा हो कि what percent of तो off जहाँ भी लिखा होगा तो समझ दो उसके बाद वाली value से ही मुझे compare करना है उसके पहले वाली value को ठीक है चली अब हम लोग next question देखते हो next question में हमारा लिखा हुआ है क्या 1 hours 45 minute कितना लिखा हुआ है 1 hours 45 minute is what percent of 1 day अब off किसके पास लगा हुआ है यहाँ पर यहाँ पर off लगा हुआ है 1 day और 1 day में कितने hours होते हैं 24 hours होते हैं लेकिन यहाँ पर देखिएगा आप लोग यहाँ पर यह minute है और यह hours है तो इसको आप minute में convert कर दो total और 1 day को यानि कि एक दिन को भी minute में convert कर दो तो फिर बड़े आसानी से आप क्या निकाल सकते हो percentage क्योंकि अगर आपको कभी भी percentage निकालना है तो आपको unit same करनी पड़ेगी जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ बार बार अब उपर देखिए 1 hour 45 minute का मतलब कितना हो गया हमारा 105 minute ठीक है divide कितने से करेंगे हम लोग divide करेंगे हम 1 day से 1 day का मतलब 24 hours into 60 कर देंगे तो यह minute बन जाएगा तो यह भी हमारा क्या बन गया minute बन गया 105 लिखा हुआ है इसको मैं cancel out करने की कोशिश करता हूँ तो सबसे पहले अगर मैं इसे 5 से करूँ तो यह 15 बन गया 12 बन गया 12 बन गया और यहाँ पर 5 से किया तो यह 21 बन गया अब मैंने देखा इसको 3 से कर देते हैं तो यह 7 बन गया और यह कितना बन गया 8 बन गया यह हमारा 7 बन गया और यह कितना बन गया 8 अब मैंने देखा यहाँ पर यह 100 लिखा हुआ है तो इसको मैं लिख सकता हूँ 700 और यह नीचे हमारा कितना हो जाएगा 8 इंटू 12 अब बड़े आसानी से इसको cancel out कर सकते हैं हम लोग जैसे हम cancel करेंगे 4 से तो यह हमारा 2 आ जाएगा और 4 से इसको cancel करने के लिए जाएगे तो एक बार cancel होगा और 3 बच गया 0 है तो मेरा कितनी बार जाएगा 4 से 7, 28 और यह कितनी बार गया 5, 175 divided by 24 मैं देख पा रहा हूं कि 175 divided by 2 into 12 यह हमारा आ जाएगा यहां से अब आप लोगों को यहां पर यह देखना है कि कौनसा answer होगा तो इसको देखने के लिए आपके पास सबसे बड़िया यह है कि आप फिर से एक बार इसको cancel करिए 24 से डारेक जैसे ही आप इसे 24 से cancel out करने के लिए जाएंगे तो आपको अंदाज लगाना है कि 7 बार जाएगा कि 8 बार जाएगा कि 24 को आप जब cancel out करोगे तो अगर 7 बार करने के लिए जाते हो तो 7 और 4, 28, 2 बचेगा 7 और 2, 14 यानि कि 168 जो कि कम है जैसे ही 8 बार आप करने के लिए जाओगे इसको जैसे 8 से करोगे तो 8 और 4, 32, 3 बचेगा 8 और 2, 16 और 3 यानि कि यह हमारा जादा हो गया तो मुझे एक बात पता चल गई कि C option भी नहीं हो सकता है और D option भी नहीं हो सकता है दो option हमारे cancel out हो गया यहाँ पर कि किस तरीके से अगर आपकी फिर से 7 बच गया हमारे पास अब 7 बचा तो 7 बचने के बाद मैंने point लगाया तो 7 का कितना हो गया 70 अब जैसे ही 24 से cancel out करोगे तो अब आपके पास option भचता है कि 2 होगा तो यहाँ भी 2 है दौनों जगे 2 है तो 2 बारी cancel हो गया यानि कि 48 आ गया हमारा तो इसका मतलब यहां भी हम नहीं पहुच पाया अभी अपनी बात पर जैसे हमारा 48 आया तो 70 से हमारा 48 जाएगा तो कितना बचेगा हमारे पास 22 बच गया अब मैंने देखा यहां पर हमारा 2 आ गया अब 22 में फिर मैंने point की वज़े से 220 तो मुझे पता ही कि 9 बार यानि कि option हमारा कौन सा हो गया भी यानि कि इसमें कुछ नहीं किया गया था यह question आपके किसमें आया हुआ था एंटी PC में आया हुआ था यह question आपका और यह इस तरीके का question था कि यह तो बहुत आसान लिखा हुआ था लेकिन option इतने जादा close दे दिये गए थे कि आपको उसमें calculation करनी थी समझ पाए होगए इसको आप लोग तो इसमें समझने वाली चीज यह थी कि अगर आपकी calculation भी आ लिखते हैं तीसरे नंबर के question में क्या लिखा हुआ है इसको समझिएगा बहुत आता है SSC में भी काफी वार आया हुआ है यह question बैंक में भी यह question आ जाता है और railway में भी यह question आता है और इसको समझने का तरीका आप देखिए किस तरीके से इसे solve करना है इसमें तो pen आपको चलाना ही नहीं है और question solve हो जाएगा देखो कैसे आपने देखा 5% of A is equal to B then B percent of 20 यानि कि आपने देखा कि आपको दिया यह गया है और पूछा यह गया है ठीक है बास समझिएगा आपको दिया है 5% of A is equal to B और पूछा है B percent of 20 अब आपको इसको B percent of 20 बना देना है तो आपका answer automatic आ जाएगा तो इसको B percent of 20 कैसे बनाओगे मैं यहां लिखकर समझा रहा हूं वो समझिएगा ऐसा question बहुत आता है बहुत अच्छे से समझना है और बहुत अच्छा method है आपका यह आपके पास लिखा हुआ है B जब मैंने यहां percentage का sign लगाया तो यह percentage automatic कतम हो गया जैसी मै यहां पर off 20 किया तो इधर already हमारा कितना आ गया एक और off 20 आ गया clear ओरी बात आपको तो मुझे क्या पता चल गया यह बन गया 20 of 5 of a यह बन गया क्या यह option में किसी में match कर रहा है किसी भी option में ऐसा नहीं है तो थोड़ा सा जोड़ तोड़ करेंगे कैसे करेंगे मुझे इसक कितना कर दो 100 कर दो तो कोई फर्क नहीं पड़ा उपर percentage का sign लगा दिया नीचे 100 कर दिया कोई भी फर्क नहीं पड़ा तो यह बारा percentage बन गया अब 5 से इसको cancel करोगे तो कितनी बार गया 20 अब आप बड़ी अपनी मन की आँखों से इसको देखने की कोसिस करो तो आपको option इ इसको पहुत अच्छे से समझना यह question बहुत आता है चीक है इसके बाद हम next question को देखते हैं और next question देखने की कोसिस करते हैं चलिए फिर आमये के questions आम लोग देखते हैं आगे हमारे पास ये question बोड़ पे आप लिके हामने लिखे हुई आप इनको देखो और इनको करने की को उसके बाद मैं आपको कराऊगा तो अच्छे से समझ में आएगा चलिए वीडियो पहुच करना और खुद करने की कोशिश करना मैं आपको कुश्चन सॉल्व करा रहा हूंगे देखे पहला कुश्चन आप देखिए चौथा नंबर का कुश्चन लिखा हुआ है और जैसा कि आपको पता है कि आपको बनाना है 20% of 10 तो मैंने बोला इधर आप 20% का साइन लगाईए तो इधर से परसेंट का साइन खतम हो जाएगा इधर परसेंट का साइन खतम हो गया इंटू इधर आपने 10 किया यनिकि आफ का मतलब क्या हुआ इंटू यनिकि इधर आपने 10 किया त लिग्राता हूं, तो नीचे अकौन में 100 करना पड़े आपको., नीचे अपनु में कितना करना पड़े-गा, 100 भासभ़ोत समझ में आ रही आपको. अब ये देखिए किस तरीके से वनंगया। हैů ए परसंत अपन 100। यह बन माइन केलकुलेशन से भी कर सकते हो, मैं सिर्फ एक लाइन लिखकर आपको दिखा रहा हूं, आप माइन में भी कैलकुलेशन कर सकते हो, प्रैक्टिस करूगे तो, ठीक है, चलिए, इसके बाद कुश्चन नमबर फाइब देखे, इसका option, मुझे देखते ही न, एक बात पता चल रही है कि इसका ये बाला नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, मुझे देखते ही question पता चल रहा है कि B नहीं हो सकता और D भी नहीं हो सकता, अब कैसे मुझे पता चल गया कि B option भी नहीं होगा, D option भी नहीं होगा, उसके बाद मुझे कैसे पता चला वो मैं आपको बताता हू अगर आपने compound or divided or rule पढ़ा होगा योगांतरा नुपात rule पढ़ा होगा अगर आपने compound or divided or अगर आपने पढ़ा है तो वो होता क्या है हमारा उसको थोड़ा सा समझा देता हूँ जैसे a plus b upon a minus b वराबर अगर आपका लिखा हुआ है यहाँ पर 3 और यहाँ पर ले लेते हैं आप 5 और यहाँ 2 अगर यह लिखा हुआ है तो एक बार तो उपर वाले को base मान के जोड़ दो तो जैसे ही जोड़ोगे तो b से b कतम हो जाएगा तो यहाँ कितना बनेगा 2a एक बार इनको क्या कर दो? minus कर दो, तो a से a खतम हो जाएगा तो क्या बनेगा 2b एक बार यह पांच और 2 जुड़ जाएगा 7 और एक बार पांच में से minus 2 हो जाएगा तो 3, तो 2 से 2 खतम हो गया तो a upon b कितना आ अगया हमारा 7 और 3 आ दे बात समझ में आई, यह compounder divided and do rule होता है, बड़े आसानी से question को solve कर सकते हैं, तो यही इसमें हम लगा देंगे, तो देखो कैसे लगाएंगे, बड़े ध्यान से सुनिएगा, ठीक है, बहुत simple question है, percentage से percentage cancel, 0 से 0 cancel, यह 2 और यह 3, ठीक है, क्या आ गया, यह 2 आ गया, और यह हमारा क चीक है, यह चीज आपके सामने लिखी हो लिए, a plus b into 2, और a minus b into 3, इसके बाद हम लोग इसको नीचे लेते हैं, a plus b, upon a minus b, is equal to 3 upon 2, कितना आ गया, 3 upon 2, तो यहां से मैंने जब इसको compounded divided and do लगाया, तो यह हमारा बनेगा, 2a upon 2b, is equal to, यहां से 3 और 2 कितना हो गया, 5, और 3 minus 2 कितना हो गया, एक, तो यह 2 से 2 cancel हो गया, तो a upon b, is equal to 2 आ गया, 5 upon a, कितना आ गया, 5 upon a, और जैसे ही 5 upon a का सम करोगे नीचे, तो नीचे कितना बनेगा, 6 बनेगा, 7 का, तो बनने का कोई सबाली नहीं उठता, तो इसलिए मैंने mind calculation करके यह बता दिया था, कि option b और option d, हमारा answer होई ही नहीं सकता, ठीक है, तो बास समझ में आ गई, a और b कितना आ गया, 5 upon बना गया, अब उठा के इस बाले में value put कर देते हैं, तो answer हमारा निकल के आ जाएगा, अब कैसे put कर देते हैं value, देखिए, मैंने देखा कि 2 लिखा हुआ है, तो 5 लग दिया, तो यह 7 upon 6, तो आपको समझ में आ गया होगा, किस तरीके से, हमारा answer कितना हो गया, 7 upon 6 हमारा answer हो गया, इसके बाद question number 6 पे चलते हैं, और question number 6 हमने देखा और देखते ही, आपको समझ में आ जाएगा, कि z percent of b लिखा हुआ है, इसका मतलब यह हुआ कि b तो option में उपर होगा ही नहीं तो यह वाला option हमारा नहीं हो सकता, और यह वाला option हमारा नहीं हो सकता, यह आपके कोई मेरे बनाए हुए option नहीं है, यह आपके सारे examination में आए हुए हैं, exam के अंदर जो questions हैं, उन्हीं मैं से मैंने उठाए हैं, आपने देखा कि यहाँ पर अगर z percent of b लिखा हुआ है, तो d यह वाला option हमारा answer नहीं हो सकता, a वाला हमारा answer नहीं हो सकता, ऐसा क्यों, क्योंकि यहाँ पर हमारा b उपर आ रहा है, clear है बात आपको, अब solve कैसे करेंगे, इसको समझते हैं, solve कैसे किया जाएगा, वो समझने की कोशिस करते हैं, देखें, जैसे लिखा हुआ है, x percent of a, h equal to by percent of b, then z percent of b, h, तो मैंने देखा यहां से, मैं अगर b की value को यहां से उठा लूँ, और यहां पर put कर दूँ, तो हमारा answer आ जाएगा, तो b की value क्या बनेगी हमारी, b की value हमारी बनेगी, x percent into a upon by, x percent into a upon by, इसको उठा के कहा रख देंगे, b की जगे रख देंगे, तो वहां प percent into x percent into a upon by, तो into लगाओ या ना लगाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता, तो यह हमारा क्या बन गया, z percent x percent a upon by, तो आप यह ची देखिएगा यहां से, कि यह by percent है, यह भी कितना है, हमारा by percent है, तो इस तरीके से जब मैंने देखा, तो z x a और by कहा देख रहा है, तो यह देखो आपको, z x by upon a, और यहां से 1% से 1% cancel हो गया, और 1% हटेगा, तो नीचे कितना आ जाएगा, 100, कितना आ जाएगा, 100 आ जाएगा, तो option कौन सा हो गया, बी हो गया, समझ में आई बात आपको, तो इतना तो आपको थोड़ा सा दिमाख लगाना पड़ेगा, कि आपको यहां सी option D लिखा हुआ है, उसके अंदर भी B है उपर, तो यह दो option तो हमारे को ही नहीं सकते हैं, तो C और D में से, B और C में से ही हमारा कोई ना कोई option होगा सही, तो उसके बाद मैंने देखा, इसको solve किया, तो मुझे समझ में आ गया, कि नीचे हमारा क्या आने बाला है, नीचे ह हमारा by आने वाला है, यह चीज भी आपकी दिमाख में क्लिक यहीं से कर जाएगी, तो option हमारा कौन सा हो गया, option B हमारा answer हो गया, किलियर है आपको, ठीक है, समझ में आ रहा होगा, चलिए, इसके बाद हम next question के साथ अगले वीडियो में आपको मिलेंगे, और अगले वीडिय करना बिलकुल ना भूलें, जिससे कि आपको वीडियो मिलते रहेंगे, और आप अच्छे concept के साथ paper में जा सकेंगे, और अपना selection ले सकेंगे, thank you so much.